क्या आप भी अपने google drive में password लगाना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता google drive में password कैसे लगाए? तो दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि google drive में password कैसे लगाते हैं। तो चलो दोस्तों, आज की video शुरू करते हैं। google drive ko lock लगाने के लिए, google drive को password लगाने के लिए हम आ चुके हैं हमारे फ़ोन के अंदर। अभी हम आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाएंगे। सबसे पहले हम google drive को ओपन करके दिखा देते हैं आपको उसको password है या नहीं, सिंपल से। तो दोस्तों देख सकते हो आप google drive को कोई भी password नहीं है। और एक बार दिखा देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हो, और एक बार मैंने ओपन कर लिया, कोई भी lock या password नहीं है। तो आपको इसको password लगाने के लिए सेटिंग में जाना पड़ेगा आपकी फ़ोन में। उसके बाद दोस्तों इधर आपको और एक ऑप्शन मिलेगा फिंगरप्रिंट एंड password. तो आपको सिंपल से फिंगरप्रिंट एंड password के ऊपर जाना है। जैसे आप फिंगरप्रिंट एंड password के ऊपर चले जाएंगे तो इधर आपको और एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन। तो आपको सिंपल से उस पर जाना है। जैसे आप प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन पे जाएंगे तो ये आपको password सेट करने के लिए बोलेगा। तो नीचे एक ऑप्शन भी दिया जाएगा password ऑप्शन, उसके ऊपर क्लिक कर देंगे। password ऑप्शन में आपको फोर डिजिट का password डालना है या फिर पैटर्न लॉक डालना है, इसके ऊपर आपके ऊपर डिपेंड है। तो हम सिंपल से फोर डिजिट का password सिलेक्ट कर लेंगे। अब हम password डाल देंगे टू फाइव एट जीरो और एक बार डाल देंगे टू फाइव एट जीरो। वेरिफिकेशन के लिए डालना पड़ता है सेकेंड बार। उसके बाद ये आपको पूछेगा कि पहला क्वेश्चन इसका ये होगा कि आपका प्राइमरी स्कूल क्या है, ठीक है। तो आपको इधर आपने प्राइमरी स्कूल का नाम डाल देना है। मैं एक्स वाई जेड डाल दूंगा, एक्स वाई जेड। उसके बाद नीचे आपको ये अपने फ्रेंड का नाम पूछेगा, तो इधर भी मैं एक्स वाई जेड डाल दूंगा, ठीक है। उसके बाद सिंपल से आपको ऊपर डन कर देना है। डन करने के बाद दोस्तों ये आपको लेके जाएगा हाइड ऐप्स और ऐप इनकरप्शन में। तो आपको सिंपल से इधर ऐप इनकरप्शन पे क्लिक कर देना है फिर से एक बार। जब आप ऐप इनकरप्शन पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने अपने फ़ोन के सारे के सारे एप्लीकेशन ओपन हो जाएंगे। तो इधर आपको खोजना पड़ेगा google drive. तो दोस्तों हमें google drive मिल चुका है। तो उसके सामने जो इनेबल का ऑप्शन दिखा रहा है उसको आपको इनेबल कर देना है, ठीक है। जब आप इसको इनेबल कर देंगे तो आपको बैक आना है, बैक आना है, बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको इधर google drive का एक एप्लीकेशन दिखेगा, उसके ऊपर ओपन कर देना है। तो देख सकते हो दोस्तों अब ये password बता रहा है। फिर से बैक जाएंगे, फिर से एक बार ट्राई करेंगे, फिर से एक बार password बता रहा है। अभी हम क्या कर देंगे, इधर डाल देंगे टू फाइव एट जीरो जो हमने password डाला था। दोस्तों जैसे मैं टू फाइव एट जीरो डालता हूँ ये ओपन हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने google drive ko lock लगा सकते हो या password सेट कर सकते हो। तो आपको ये video कैसे लगा हमारे कमेंट में ज़रूर बताइएगा।